दोस्तों, हम लोगों ने अपना कल का वीडियो जहां पर फिनिश किया था वहीं से आज की शुरुआत करते हैं। कल का वीडियो हम लोगों ने जिस क्वेश्चन पर ख़त्म किया था वो ये था कि मर्सर इंस्टीट्यूट के द्वारा सन 2020 का जो कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे है उसके अनुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा बना है, जिसमें हमने कल आपको आंसर बताया था कि कॉस्ट ऑफ लिविंग के अनुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर की अगर बात करी जाए तो वो हो जाएगा हांगकांग शहर। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो गया था। लेकिन इस इंडेक्स में ये जो मर्सर के द्वारा रिपोर्ट जारी करी जाती है इसमें भारत का भी तो स्टेटस होना चाहिए, भारत कौन से नंबर पर लाई करता है या भारत का सबसे ज़्यादा महंगा शहर कौन सा है, इन सभी चीज़ों को भी हमें डिस्कस करना था। तो हम लोगों ने एक क्वेश्चन कर लिया कि दुनिया का सबसे महंगा शहर है हांगकांग, जिसका फ़ोटो भी आप सभी ने यहाँ पर देख लिया। अब हम देखते हैं आज इसके लेकर, इसको लेकर आज क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। इसमें देखो आगे क्या क्वेश्चंस बनेंगे कि मर्सर संस्थान के अनुसार वर्ष 2020 का कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे के अनुसार भारत का सबसे महंगा शहर कौन सा बना है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मुंबई, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुंबई इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक बार अच्छे से फिर से देख लें, पूरी दुनिया का सबसे महंगा शहर बना है हांगकांग और भारत का सबसे महंगा शहर बना है मुंबई। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि आपसे पूरी दुनिया के बारे में भी क्वेश्चंस बन जाते हैं और कभी-कभी सिर्फ भारत की ही रैंकिंग के बारे में पूछ लेता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि मुंबई को पूरे विश्व की लिस्ट में अगर देखें तो 60वां स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, हांगकांग को पहला और मुंबई को पूरे ग्लोबल लिस्ट में सिक्सटीएथ पोजीशन हासिल हुई है। अगर पूरे एशिया की बात करी जाए तो मुंबई को पूरी एशिया में 19वां स्थान प्राप्त हुआ है। इसी प्रकार से ग्लोबल लिस्ट में दिल्ली को 101वां स्थान प्राप्त हुआ है और चेन्नई को 142वां स्थान जो है ये ग्लोबल लिस्ट में प्राप्त हुआ है। दोस्तों, कल एक अजीबो गरीब न्यूज़ वायरल हो रही थी जिसमें कि बहुत सारे लोग एक फ़ोटो को सर्कुलेट कर रहे थे, चाहे वो आपका फेसबुक हो चाहे आपका ट्विटर हो, हर जगह इस टॉपिक के बारे में डिस्कशन हो रहा था। न्यूज़ चैनल भी इसको कवर कर रहे थे। हुआ क्या था कि एक झील है, एक लेक है, जिसका रंग अचानक से रातों रात में हरे से गुलाबी हो गया। एक दिन पहले उस झील का कलर, पानी का जो कलर था वो हरे कलर का था और अगले दिन जब लोग सोकर उठे तो उन्होंने देखा कि इस झील का कलर जो है ये गुलाबी हो गया था, जिससे कि वहाँ के जो आसपास के लोग हैं वो इस घटना को मतलब बड़े ही आश्चर्य से देख रहे हैं। इसको लेकर क्वेश्चन क्या बन सकता है वो समझते हैं। क्वेश्चन यहाँ पर दोस्तों बनेगा कि हाल ही में चर्चा में चल रही लोनर झील, लोनर लेक कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये स्थित है महाराष्ट्र में। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, महाराष्ट्र में स्थित है। इस समय सबसे ज़्यादा चर्चा में चल रही है। तो ये जो लोनर लेक है ये टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी है, बहुत सारे लोग इस लेक में घूमने जाते हैं। ऐसा मानते हैं कि बहुत साल, हजारों साल पहले एक उल्का पिंड यहाँ पर आकर गिरा था, जिसकी वजह से ही इस झील का यहाँ पर निर्माण हुआ था। तो महाराष्ट्र में ये झील है, लोनर लेक के नाम से इसको जानते हैं। दोस्तों अगर आप इस लेक का फ़ोटो देखोगे तो ये आपको देखो इस समय ग्रीन कलर की यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। तो इस प्रकार की ये ग्रीन कलर से ये लेक थी, लेकिन अचानक से जब लोग अगले दिन इसको देखा तो देखा कि इसका रंग जो है अचानक से गुलाबी कलर का हो गया, ठीक है। हरे कलर से गुलाबी कलर की ये झील है, जिसमें कि आप भी इसका कलर देख सकते हैं। अब ऐसा किस वजह से हो सकता है, तो इसके पीछे के जो एनवायरमेंटल एनवायरमेंटलिस्ट हैं उन लोगों ने इसकी स्टडी करी और उन्होंने एक लॉजिक पेश किया है जिसके अनुसार इस झील का जो पानी है ये अचानक से हरे से जो गुलाबी में कन्वर्ट हुआ है वो हुआ है शैवालों की उपस्थिति की वजह से। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए खुशखबरी है कि पिछले महीने यानी कि मई 2020 का जो मंथली PDF है उसको तैयार किया जा चुका है। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें आपको सारे क्वेश्चंस टॉपिक वाइज मिलेंगे। आप देख सकते हैं ये सारे टॉपिक मैंने कवर कर रखे हैं। बहुत ही शानदार ये PDF है जिसमें कि आप हर एक क्वेश्चन को बेहतर तरीके से एक्सप्लेनेशन के साथ में इसको तैयार कर सकते हैं। तो अगर आपका कोई भी एग्ज़ाम आने वाला है तो जल्दी से जल्दी इस PDF को परचेज़ करके आप इसको पढ़ना शुरू कर दीजिए। शुरू करते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन के लिए आप प्रधानमंत्री मोदी जी का एक ट्वीट देख सकते हैं। उन्होंने क्या ट्वीट किया है? हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी ने कल की डेट में एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने बोला है कि the two very good news, यहाँ यानी कि कोविड नाइन्टीन के समय आजकल हम लोगों को नेगेटिव खबरें ही मिल रही हैं, उसके बीच में दो बहुत ही शानदार गुड न्यूज़ आई हैं। और ये जो गुड न्यूज़ यहाँ पर आई हैं जिसको नरेंद्र मोदी जी के द्वारा शेयर किया गया है, उसको लेकर बना है आज का हमारा अगला क्वेश्चन। तो यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने कुछ एशियाटिक लॉयंस की फ़ोटो यहाँ पर शेयर कर रखी है। तो इसको लेकर क्या खुशखबरी होगी वो हम करेंगे अगले क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन दोस्तों सबसे पहले यहाँ से शुरू होता है कि हाल ही में चर्चा में चल रहे गिर वन जो है, गिर फॉरेस्ट भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि गुजरात राज्य में स्थित है। तो ये जो गिर फॉरेस्ट है जिस जो कि इस समय चर्चा का विषय बना हुआ है, ये गुजरात राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। अब इसी गिर फॉरेस्ट को लेकर एक क्वेश्चन बना है, वो क्या है वो समझते हैं कि गुजरात वन विभाग के एक डेटा के अनुसार पिछले पाँच वर्षों में गिर वन में एशियाटिक लॉयंस की जो संख्या है उसमें कितने प्रतिशत का इंक्रीमेंट हुआ है, कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? Right answer will be 29%।
तो यही खुशखबरी है जिसको लेकर प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी ट्वीट किया था, जिसके अनुसार पिछले पाँच वर्षों में जो गिर फॉरेस्ट है गुजरात का, वहाँ पर जो एशियाटिक लॉयंस हैं उनकी संख्या में 29 परसेंट का इंक्रीमेंट देखा गया है। तो इस ट्वीट को आप देख सकते हैं जिसमें कि एशियाटिक लॉयंस की फ़ोटो भी शेयर करी गई है और लिखा है कि इसका जो पॉपुलेशन है वो पिछले पाँच वर्षों में यानी कि 2015 से लेकर 2020 की अगर बात करी जाए तो इसमें 29 परसेंट का इंक्रीमेंट देखने को मिला है। अगर हम लोग इसको नंबर्स में डिस्कस करें तो 2015 में इसका जो नंबर है वो था 523 और टू ट्वेंटी ट्वेंटी दो हज़ार बीस में इसका जो नंबर है वो 674 हो गया है, यानी कि 523 से बढ़कर ये 674 जो है ये हो गया है। साथ ही साथ में दूसरी खुशखबरी क्या है कि इस अवधि में ही शेरों का जो वितरण क्षेत्र था, यानी कि जितने क्षेत्र में शेर फैले हुए थे उसमें 36 परसेंट की बढ़ोतरी देखी गई है। यानी कि इसको ऐसे देख सकते हो कि पहले अगर इतने एरिया में एशियाटिक लॉयंस थे तो अभी इसके बाद में पाँच वर्षों में इनका जो एरिया है वो कुछ इस तरीके से बढ़ा है। तो इनका जो एरिया बढ़ा हुआ है, ये जो इंक्रीज्ड एरिया है, ये 36 परसेंट की इसमें इंक्रीमेंट देखी गई है। यहाँ पर अगर इसके डिस्कशन की बात करी जाए, इसके क्षेत्रफल की बात करी जाए, तो ये जो क्षेत्र है ये 2015 में 22,000 वर्ग किलोमीटर में फैले हुए थे, जिसको 2020 में ये 30,000 वर्ग किलोमीटर जो है वो क्षेत्रफल इसका हो गया है। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। दोस्तों, अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, अगर आप, आप ये चीज़ हमें बताना चाहते हैं तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को जितना ज़्यादा आप लाइक करेंगे, हमारी पूरी टीम डेली बेसिस पर वीडियोस के लाइक और कमेंट को देखते हैं, उसी के बेसिस पर हमें ये पता चलता है कि आपको वीडियो अच्छा लगा या नहीं लगा। अगर आपको वीडियो पसंद ना है तो आप इसको डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन कम से कम आपका एक रिएक्शन जो होगा उससे हमें बहुत बेनिफिट होने वाला है। इसका आपसे कोई पैसा भी नहीं लगता है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस कंपनी ने 1.5 ट्रिलियन मार्केट कैप हिट करने वाली दुनिया की पहली कंपनी बनकर इतिहास रच दिया है? तो आंसर हो जाएगा एप्पल। आईफोन बनाने वाली जो कंपनी है Apple, A double P L E, वही दुनिया की सबसे पहली कंपनी बनी है जिसने कि 1.5 ट्रिलियन का जो मार्केट कैप है उसको हासिल कर लिया है। और ऐसा लगता है कि बहुत ही जल्दी, मतलब मिनिमम तीन से चार साल के अंदर ही ये पूरी दुनिया की सबसे पहली कंपनी बनेगी जो कि टू ट्रिलियन का का मार्केट कैप हासिल कर लेगी। अभी जो न्यूज़ निकल कर सामने आ रही है, जैसा कि आप न्यूज़पेपर का कटिंग देख सकते हैं, उसमें लिखा है Apple makes history by becoming world's first company to hit 1.5 trillion market cap. तो ये एप्पल का लोगो भी देख सकते हैं जो कि पहली ऐसी कंपनी बनी है जो कि इस मुकाम तक पहुंची है।
क्वेश्चन है कि हाल ही में पूर्व ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी को ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया गया है, तो आंसर हो जाएगा Michael Clarke. Option number A सही हो जाएगा। हाल ही में 2015 का विश्व कप जिताने वाले कप्तान जिनका नाम है माइकल क्लार्क, उनको ही Australia of, order of Australia से सम्मानित किया गया है। So guys right answer will be option number A. यहाँ पर आप माइकल क्लार्क का फोटो देख सकते हैं जिनको हाल ही में इस मुकाम तक पहुंचाया गया है। ठीक है, इस अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया है। आगे चलते हैं। हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े सोलर प्रोजेक्ट का ठेका हाल ही में किस कंपनी को दिया गया है? सो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा Alstom, sorry Adani group. Option number C सही हो जाएगा, अदानी ग्रुप। हाल ही में अदानी ग्रुप को दुनिया का सबसे बड़ा सोलर प्रोजेक्ट जिसकी वैल्यू है 45,000 करोड़, यानी कि 45,000 करोड़ रुपए का ये जो ठेका है, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा सोलर प्रोजेक्ट है, इसको हाल ही में अदानी ग्रुप को प्रदान किया गया है। यहाँ पर आपको बता दूं, अदानी ग्रुप की एक कंपनी है जो कि, अ, सोलर एनर्जी के फील्ड में काम करती है, जिसका नाम है ग्रीन एनर्जी लिमिटेड। उसको ही ये ऑर्डर मिला है और कुछ ऑर्डर की कीमत 45,000 करोड़ जो है इसकी पूरी वैल्यू है। दोस्तों अगर आप मुझे रेगुलर फॉलो करते होंगे तो मैंने अभी आपको, अ, टाइम्स हायर एजुकेशन की लिस्ट करवा दी है, जिसमें हमने ये देखा था कि कौन सी यूनिवर्सिटी को कौन सा स्थान मिला है। इसके बाद में हमने एक किया था क्यू आर, कल किया था हमने question Q R world university ranking जो हुई थी उसके ऊपर भी मैंने क्वेश्चंस करवा दिए थे। अभी एक तीसरी रैंकिंग जारी करी गई है, उसका नाम क्या है? National institutional ranking framework N I R F के अनुसार उच्च शिक्षा के क्षेत्र में देश का सर्वश्रेष्ठ संस्थान कौन सा है? So guys right answer will be I I T Madras, option number D सही हो जाएगा। हायर एजुकेशन के क्षेत्र में यानी कि इंजीनियरिंग के क्षेत्र में अगर देखा जाए तो सबसे अच्छा देश का जो इंस्टीट्यूट है वो मिला है आईआईटी मद्रास को। ये किसके द्वारा है? अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट अलग होती है, इस वजह से ऑर्गेनाइजेशन का नाम याद रखना जरूरी है। एनआईआरएफ के द्वारा इस रैंकिंग को जारी किया गया है, जिसका मतलब होता है national institutional ranking framework. NIRF के द्वारा इस रैंकिंग को जारी किया है, जिसमें कि आईआईटी मद्रास को पहले स्थान पर रखा गया है। अब इसमें आप देख सकते हैं आईआईटी मद्रास जो है ये पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर है आईआईएससी बेंगलुरु और तीसरे स्थान पर आता है आपका आईआईटी दिल्ली। ये इस प्रकार से इसकी तीन रैंक हैं। उसके बाद में है इसी रैंकिंग में यानी कि नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क में देश का सबसे अच्छा मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट यानी कि बिजनेस स्कूल या एमबीए इंस्टीट्यूट कौन सा है? So guys right answer will be IIM Ahmedabad. Ahmedabad, ठीक है, आईआईएम अहमदाबाद जो है ये पहले स्थान पर इसमें लाई करता है। साथ ही साथ में एक और लिस्ट यहाँ पर जारी करी गई है कि इंडिया के अंदर टॉप के तीन यूनिवर्सिटीज़ कौन-कौन सी हैं। तो सबसे पहले आईआईएससी बेंगलुरु को, दूसरे स्थान पर जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी और तीसरे स्थान पर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जिसको बीएचयू के नाम से जानते हैं, ये टॉप की तीन यूनिवर्सिटीज़ में आती हैं। Current affairs का अगला क्वेश्चन बना है कि हाल ही में पहली बार पदार्थ की पांचवी अवस्था देखी गई है, उसका नाम क्या है? तो सबसे पहले तो देखो, किसी भी मैटर की, पदार्थ की जो पांचवी अवस्था है उसको पहली बार देखा गया है, तो जाहिर सी बात है कि बहुत ही बड़ी न्यूज़ है। हालाँकि आपको छोटी लग रही होगी, लेकिन साइंस के क्षेत्र में बहुत बड़ी न्यूज़ है कि किसी भी मैटर के पांचवें स्टेट को देखा गया है। अब इस पांचवीं स्टेट को नाम क्या दिया गया? इसका नाम है बोस आइंस्टाइन। बोस आइंस्टाइन क्वांटम इसको नाम दिया गया है। अब इसके रिगार्डिंग जो फोटो शेयर करी गई है उसको भी आप देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से पदार्थ की पांचवी अवस्था है, जिसमें कि आपको हो सकता है ज़्यादा कुछ समझ में ना आ रहा हो, लेकिन यही है पदार्थ की पांचवी अवस्था। इसके रिगार्डिंग मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत, भारतीय गणितज्ञ जिनका नाम था सत्येंद्र नाथ बोस और आइंस्टाइन, आइंस्टाइन इन दोनों ने ही इसके अस्तित्व यानी कि ये जो पदार्थ की पांचवी अवस्था होती है इसके बारे में इन लोगों ने बहुत पहले, सदियों पहले रिसर्च कर ली थी और उस समय उन लोगों ने भविष्यवाणी करी थी कि हो सकता है कभी लाइफ में पदार्थ की पांचवी अवस्था भी देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर अगर बात करी जाए पदार्थ की चार कौन-कौन सी अवस्थाएँ होती हैं, तो पहली होती है ठोस। किसी भी पदार्थ को आप ठोस अवस्था में देख सकते हैं। मैटर यानी कि पदार्थ क्या होता है, ऐसी चीज़ जिसमें, जिसका एक शेप होता है, जिसमें वजन होता है, इसको मैटर कहा जाता है। जैसे आपका मोबाइल हो गया, ये ठोस है, आइस क्यूब हो गई, ठोस होती है। उसके बाद में लिक्विड, कोई भी मटेरियल लिक्विड स्टेट में हो सकता है। उसके बाद में होती गैस, कोई भी मटेरियल जो है वो गैसियस स्टेट में भी हो सकता है। इसके बाद में चौथी स्टेट होती है प्लाज्मा, और जो पांचवी जिसके बारे में हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं उसका नाम है बोस आइंस्टाइन। ठीक है, तो पदार्थ की पांचों अवस्थाओं का नाम मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। अगर वीडियो देखकर आपको अच्छा लगा हो तो इसको जल्दी से जल्दी से लाइक कर दीजिए, क्योंकि हम लोग अभी रिवीजन स्टार्ट करने वाले हैं। तो सभी लोगों को एक सेकंड का समय दूंगा, कम से कम आप वीडियो को लाइक तो कर ही सकते हैं, तो जल्दी वीडियो को लाइक कर दें। अब देखिए, मैं आपसे आज मैंने आपको जो भी क्वेश्चंस करवाए हैं उनका रिवीजन करवा देता हूँ। आपसे क्वेश्चंस पूछता जाऊँगा, आप लोग एक एक करके आंसर देते जाना, सारे क्वेश्चन का आंसर एक साथ मत देना, ठीक है। एक क्वेश्चन का आंसर लिखकर उसको भेज देना। सबसे पहला क्वेश्चन है कि मर्सर संस्थान के अनुसार 2020 के कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे के अनुसार भारत का सबसे महंगा शहर कौन सा है?
आई होप आपने आंसर लिखकर भेज दिया होगा। So guys right answer will be Mumbai. ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में चली लोनर झील कहाँ पर स्थित है? सो, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है महाराष्ट्र में। चर्चा में चल रहा गिर वन कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है गुजरात में। उसके बाद में है एशियाटिक लायंस की जो संख्या है ये पाँच साल में कितने प्रतिशत बढ़ गई है? सो गाइस राइट आंसर हो जाएगा 29% का इंक्रीमेंट यहाँ पर देखने को मिला है। उसके बाद में हो जाएगा कि हाल ही में किस कंपनी ने 1.5 ट्रिलियन मार्केट कैप के हिट करने वाली दुनिया की पहली कंपनी बनकर इतिहास रच दिया है? आंसर हो जाएगा एप्पल। ठीक है, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के किस पूर्व क्रिकेटर को ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया गया है? तो Michael Clarke will be the right answer. उसके बाद में दुनिया का सबसे बड़े सोलर प्रोजेक्ट का ठेका किस कंपनी को दिया गया है? So right answer will be Adani group. Adani group को इस ऑर्डर को दिया गया है। उसके बाद में है national institute of ranking framework NIRF के अनुसार उच्च शिक्षा के क्षेत्र में देश का सर्वश्रेष्ठ संस्थान कौन सा है? सो आंसर हो जाएगा इसका IIT Madras. IIT Madras will be the right answer. हाल ही में खोजे गए पदार्थ की पांचवी अवस्था को देखा गया है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है बोस आइंस्टाइन। आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।